हम लोग आधनिक भारत का इतिहास पर रहे हैं और आधनिक भारत के इतिहास में हम लोग जिस टॉपिक पर डिश्कस कर रहे हैं उस टॉपिक का नाम है बेटिस काल में सिख्छा का विकाश उस संदर में हमने जो लास्ट क्लास तक पढ़ाया था वो पढ़ाया था आपको लास 1882 में जो है पंजाब विश्विद्याले के स्थापना हुई और 1887 में जो है आपका इलहावा विश्विद्याले का स्थापना हुआ यहां तक मैं आपको पढ़ा चुका अब मैं आपको पढ़ाऊँगा उनीश्वी शतावदी अब मैं बीशविश्विश्विश अतावदी में जो बिटिस काल में सिंथ्छा का विकास हुआ मेरे कहनेकार थैनीश्षो से लेके 1947 तक का मैं आपको बिट्टी स्काल में सिच्छा का विकास हुआ वो बताऊंगा इसी समय लौर्ड कॉर्जन जो है भारत का वायसराय बनकर आया और कॉर्जन जो था वह एक पर्टिक्रियावादी सोचका बैती था और इस समय भारत में राश्वाद काफी तेजी से बर रहा था और पाया गया कि विश्पिद्याले में जो है बिट्टी सरकार के खिलाफ जो है जो चात्र है वो आंदोलन करते हैं साजिश करते हैं तो लौर्ड कर्जन ने इन सब चीचों को ध्यान में रखते हुए सितंबर 1801 मे सितंबर 1801 में लौर्ड कर्जन ने सिमला में एक सम्मेलन बुलाया और उस सम्मेलन में यह था कि सिछा के सभी पहलू पर विचार करना सितंबर 1901 में सिमला में सम्मेलन बुलाया लौर्ड कर्जन ने और उसमें यह decision लेना था कि सिछा के सभी पहलू पर विचार किया जाए 1902 में जो है लौर्ड कर्जन ने टॉमस रॉयले की अध्यक्स्ता में एक सिछ्छा आयोग का गठन किया और इस सिछ्छा आयोग ने जो है जो प्रस्ताव प्रस्ताव दिया उसी पर 1904 हिस्वी में विश्विध्याले अधिनियम लाया गया उन्हें 104 का विश्विध्याले अधिनियम कर्जन ने पाड़िया इस विश्विध्याले अधिनियम के द्वारा इया था कि विश्विध्याले पर सरकारी नियंतर को बढ़ाना था विश्विध्याले पर सरकारी नियंतर को बढ़ाना था यही कर्जन के समय में सिछ्छा प पंचीं दिखर्जांतर बताते शाया कि विश्विद्यालया दन्यम का लुशना करते गले राश्ठी शिछा के परतिगामी कदम अधाया पर पालकिष्ण गोख्रेंद में बताया कि यह हुआ आपका करजन के समय में चाह्या हुआ उसके संधर में बाद अगर हम इसी सवे देखते हैं 1916 में एक है बरोदा रियासत भरोदा रियासत इस चोँ में उसने अपने रियासत में प्रात्री सिच्छा को को जो है मुद कर दिया और अनिवार्ज कर दिया गया निशुलक और निशुलक और अनिवार्ज कर दिया बुरोदार यासत में यह बहुत बड़ा आपका सकते हैं कि तत्कालिन सभी देशी ज्यासतों में बुरोदार यासत का यह बहुत बड़ा कदम था और वह आपका सकते ह कि wanna सबसे दुर्दर्श्पी दिस्टिकों डखने वाला यासत था बरोदार यासत कि 110 स्वी में आते हैं तो शिच्छा बिभार का गठन किया गया आज सिच्छा बिभार का गठन किया गया एक उने 110 सिस्वी में ही गोपाल किशुन गोख्रे ने इंप्रिययर लेजिसलेटिव कॉंसिल में सबसे पहली बार प्रात्री के सिछ्छा को निशुल को निवाष करने का मुद्दा उठाया था इसी समय उनुनेश्यों सुल्लाव में आपका बीयस्थापना हो गया लेश्षू का अस्थापना हो गया कि बीएचु का जो अस्थापना हुआ वह चार फर्वरी उनिश्टो स्वल्ला को इसका जो है उद्धाटन हुआ था और उद्धाटन करने वाले वैक्ति थे उस समय के जो गवर्णर जनर्रवाइस रहे थे लौड हर्डिंग ने इसका उद्धाटन किया था करा इसका संस्थापक मदल महर माल विए उसे संस्थापक होनन थे बादन माल विए और मदल मालविए इसके पहले जए कि कुल पती भी थे जो გ से लेकि verkty 그냥 के up existुम्स को गुल्पती रहा है और यहां पर बेचांग में इसकर घामी सिख्थ भी लिए जाती थstop इसक धामा नुग्टी रिजाती तूए हुआ उनेसय में सद्रkęड़ाट राय एक का गठन का मूह कुद्धिस यही था कि तरव कंगrat करना करकत्ता विश्विद्याले की सीति पर विचार करना इस आयोप में Mr.겠ler थे जो इंग्लेंड के लिफ सिन्वर्शिटी के भाइस चांस्लर थे और इसमें दो भारतिय थे एक थे आसुतुष मुखरजी एक थे आसुतोस मुखरजी और एक थे जियाओदी महमद दो भारतिये थे इसमें निश्व सत्वा में बिटी सरकार ने सेर्लर आयोग का गठन किया था और गठन करने का उदेशियत था कि कलकत्ता विश्विड्याले की सितियों पर विचार किया जाए कलकत्ता विश्विड्याले की सितियों में विचार किया गया तो उसकी विचार के लिए जो सेर्लर थे जो इन्वर्सिटी के भाईश शांसलर थे और इसमें दो भारतिये थे असुतोस मुखरजी और जियाओदीन पहमद इससे आयोग ने जो अपना रिपोर्ट सपा वह यह था कि 10 प्लस 2 प्लस 3 सिच्छा को इसी ने भारत में इंट्रोड्यूश किया शेटलर आयोग ने जो आज आपकी परहाई का प्रम सिस्टम है 10 प्लस 2 प्लस 3 इसी ने लाया थे सबसे पार्या और कलकत्ता जाल सरकार के अंदरकर्श यह सबसे बढ़ा इसमें यह बात हुए इंप्टेंशिया कि तलकताइंबश्विश्टी पहले भाशन्वकार कंतर प्लस 4 असको ख़़िया गया भूंगार सरकार के अंदर लर्रण 1907 में आप देखेगा पट्वश्विद्याले का स्थापना हुआ 1918 में आप देखेगा तो उस्मानिया विश्विद्याले का स्थापना हुआ साप्जquez चो अर्मा किसमानिया बिश्विद्याले श्थापना हुआ है एक मेरीं किश्थापने कि संतीनिकेतन जाले के ास्थापना फिर में बोलपूर जिला में हुआ था बोलपूर में घृण करने वाले थे रभिनाण ट्रेगोर शांति निकेतन विश्विध्याले अजय यार रखिए कर पाद कर पहला केंद्री विश्विध्याले केंद्रि सेंटर उनुशिटी भी है बरावस इंद्रि उनुशिटी ही है स्थापना हुआ था उन्ह 202 में आपका स्थापना ठोक देली विष्बिध्या अंग कि अ मिधां था उन्हें 22 में 221 मैं एक आयोग का गठन किया गया था इंचकेप आयोग का गठन किया था उस समय भारत के वायस राय थे लॉड रीडिंग कि 1923 में यह हो गया और 1922 में यह हो गया उन्हें 1923 में ही आपका नागपूर इन्वर्शिथी का गठन हुआ था उन्हें 1923 में नागपूर इन्वर्शिथी का जठन हुआ था उन्हें 1926 में आंध्विश्पिद्याले का स्थापना हुआ था आंध्र विश्पिद्यालय का स्थापना हुआ था उन्हें 27 में देखिएगा तो आग्रा विश्पिद्यालय का स्थापना हुआ थी और उन्हें 29 में अन्ना मिलाई इंवर्शिटी का स्थापना हुआ था अन्ना मलाई इंवर्शिटी का स्थापना हुआ था जो सिख्षा पर सब्सक्राइब करना जबिए कि सिख्षा सब्सक्राइब कि फिर तो यह भारत का कुछ पर में को सकता यो scoring सबसे इंपोर्टेंट कमिशन है हाटोग कमिशन हाटोग कमिशन इसलिए लाया गया था उसमें सिच्छा के लिए विकास के लिए सिच्छा मंत्री का एक विभाग बनाया गया लेकिन जब से सिच्छा मंत्री आ गया तो सिच्छा का अस्तर गीर गया नई सोनीश के दिनियम में सिच्छा मंत्राले का गठन किया गया और उस मंत्राले के अंतरगास जो है सिच्छा के विकास कड़ाई सिच्छा मंत्री को सौब दिया गया तो देखा गया कि सिच्छा संस्थानों की संख पर काफी बल्ग था है इस विद्याले की सिख्छा में आगर आपको सुधार करना है अस्तर में सुधार करना है तो आपको सुधार करना होगा और हार्टोग कमिशन ने या माना की भारत में जो है सिख्छन संस्थानों की संख्या तो काफी बढ़ गई है लेकिन सिख्छा की गुनवत्ता काफी गिर गई है यहां कि तो यहीं है बिट्टिस का आगले और उसके बाद जो है 1937 में सबसे इंपोर्टें आया था सिख्छा पर जाकिर हुसेन समीति कर महात्मा गांधी ने एक समीति के अगठर किया था जाकिर हुसेन समीति और यह जाकिर हुसेन समीति ने जो बढ़धा योजनावी कहा जाता है यह महात्मा गांधी के कहने पर जाकिर हुसेन ने प्रस्तूत किया था इसमें जो तो था कि गतिवीदियो के माध्यम से सिच्छा प्राप करना और कहीं न कहीं वेबसाइक सिच्छा पर बल देता है जैसे दस्तकारी उद्धोग आप सिखिए इस तरीके का यह बात करता है तो कहीं न कहीं यह आगी में स्वालंभी और आत्मी भरता की बात करता है और हिंसा समाज हो समाज जो है आकमी भर हो यह वर्धा योज्ना का मुख्या यही कंट और हर शिम के माध्यम लोगों को मुhakeidir रहनदग सिखोसिक आगणा कि लोग के लिए और डिपेंडिनट नहीं हो तुज है वर्धा योजना का nor 24 मी आया थिस्टारोएक मैं सार्जेन प्रोजना तो आया गया कि भारत में 25 विश्विद्याले हैं, भारत में कितने विश्विद्याले हैं, 25 विश्विद्याले हैं, और 643 कॉलेज हैं, 25 विश्विद्याले हैं, जब भारत सुतन थोड़ा था, तो 25 विश्विद्याले था और 643 कॉलेज था, यह तो हुआ भारत में जो वि पर क्या विकास किया तो अंग्रेजों ने तकनीकी सिक्षा पर जो सबसे पहला विकास किया और लॉर्ड विलियम बेंटिक ने अधार 1835 सिस्वी में कि जो है वह सबसे पहला इंप्रोडेंट काम की कलकत्ता मेडिकल कॉलेज का स्थापना किया है ठाइट सो पहले में लॉर्ड विलियम बेंटिक ने कलकत्ता कि इंजिनिंग कॉलेज का स्थापना किया और यहां पर एक अच्छी प्रहाई होती है जो मकान का जो आखिटेक्चर का परहई होता है वह बहुत ही बेस्ट परहई होता है और फैरी सब परहम चर्चा नहीं करें जादा देफ्त में क्योंकि इंजिनियर का डिपार्ट्मेंट है और 1856 इसमें कलक्ता इंजिनिक कॉलेज का स्थापना किया गया है कलक्तौ एंजिनिर्इंग कोलेज के स्थापनायाcyj 10ौश अप्रू नहींकर स्थापनाओ चाहए शमच्पूर फश्पकी् agr पूलेज करना गया मुलिह जब वह घुटब लेकिन बेटी शिच्छा नीती थी क्या वह अपने उद्रेश्चों में पूरा हो सकी। क्या-क्या उसका उद्धिश था तो सबसे पहले अधुमुखी निशंदन लीजन का सिधान उआ उए बारत में जन्फिक्चा को परकूप कि परद शा Harahan meant भारत को बादबन मिला के 1230 जो है साख्षटा दर था जब भारत सुतंक हुआ और आठ प्रशेंट महिला साख्षटा थी तो यह सीटी था महिलाओं को सिख्षा से इसलिफ अंचित किया गया कि देखा गया कि अंग्रेजों का जो उद्देश इया था कि भारत में एक ऐसा क्लर्ट तो बनना नहीं चाहेगी अब तो खर चाहती है कि क्लर्ट के आप तो कोभी प्रकार फ्यूंद भी बनने त्यार है नेकि उसमें की मह मैं अध्यक्त अंग्रेजों ने कोई सुध कपरकाम नहीं खिया और सिख्षा जो थी वह एकसे का सकते हैं कि ज्ञान का व्याख्या करने का अधिकार जो है मैं कालेगा यह कहत्वाइना था कि हमें भारत में एक ऐसा नस्य चाहिए जो देखने में तो भारती हो लेकिन विचाष धालर के सब्सक्ष्र नियका शिछक्षिफी निती से सप्वेल सब्सक्राइक अगर किसी ने किया यहीं पढ़े लिखेवरऊंटो ने क्या दाश्टे सब्सक्राइप मोट्र पुर्त, उ पढ़े लिखे लोग पत्रकारता जैसे बैवसायों में डाक्टर जैसे बैवसायों में आगे आगे चोथा फैदा यह हुआ इनों ने अपनिवेशिक अर्थ तंत्र का व्याख्या किया और भारत के धन के सोशन का एक क्रमबध्या तो कुल विलाकर हम देखते हैं इसका सीपी क्या गैप जो बाद भारत के बाद भी बढ़ गया और वह हमें आज भारत और इंडिया के रूप में दिखाई परता है कही न कहीं जो भारत तॉर इंडिया के बीच में वह गैब जो है उनल्करिया और धुल-वाग अस्तर को गैप कम किया जा सके और आज भी आप देखिए तो सिच्छा में जो है सरकारी स्कूल धोस्त हो रहे हैं और प्राइवेट स्कूल जो है बचारी करने के नाम पर जो है जो भी कर रहे हैं उसा आप समझते ही हैं आगे मैं क्या बोलूं यही हो गया बिट्टी सिच्छा नीति अब थोड़ा सब बिट्टी सिच्छा नीति पर हैं कुछ और कुछ संस जिस्कस कर देते हैं जो की जरूरत है देंआ աी । 17-18 में जेू कलकत्ता मुदर्श का स्थापना होगे था उसके ही थे मॉयुद्दीन थे क्यों थे मुझधीन थे वक्षे वारेजन रस्टिंग्स ने कलकत्ता मुदर्शow का स्थापना किया था 1781 में उसका हेट किसको बनाया था मॉल्वी को उस मौल्मी का नाम था मौयुद्दीन यहां पर अर्मी फार्सी और उर्दू की सिच्छा दी जाती थी ताकि जो है अंग्रेज जो है उनके परसासन कानूं का जो नियम किताब है वो समझ सके यह इंग्देश सतर से जुनाथिक डंकन का भी था बनारस में जो संसीर को स्थापना किया रंगपूर बंगाल में है और यह पहला से राष्ट्री यह स्कूर है आठ नवंबर 1905 को कि यह निर्ने लिया गया कि भारत में प्राथ्मिक तक्निकी साहित्त्य बैग्यानिक समी प्रकार के शिक्षा निकास के लिए एक राष्ट्री सिच्छा परिषत का गठन किया जाएगा यह समुद्हूआ 16 नवंबर 1905 को और 15 अगास्त 1905 वर राष्ट्री यह थीच्छा परिषत का गठन प्रशुस憑 कंड़तЭ थे हैं माइकल मदू सुदन दर्ट पेरिस में यह 1822 इसवी में एस्यार्टि सूसायटि अव्फ फ्रांस के स्थापना की गई थी कि अचेक को तुन सौसाइटी या बंद फ्रांस के शापना की गई थी मायिकल मदुसूदन दर्थ को उसका एक सदस्त बना गया था प्लीस अच्यांटी सोसाइटी का मांनु नोन को मानथ सदस्त बना गया था अजिए उसके बाद जिए इंपोर्टेंट है वह यह है तो ये सब जो है कुछ slip के संस्कीत और पहला अंग्रेज किताब लिखने वाले हैं उनका नाम है ην है?」 वह भारती अंग्रेज थे जो N1 संस्कीत पर याक संस्कीत श्वार किताबगा मैंnot बाकी चर्चा है मैं कर चुका हूँ आपको अर्लियर वीडियो में वह फिर से रिपूटेशन करना ठीक नहीं रहेगा तो यहीं है आपका बिटी सिख्छा निती के बारे में कुछ इंपोर्टेंट जानकारी उमीद है कि आपको इसके जितना मैं बता रहा हूं उसके अन्यत्र पढ़ने की कोई आप सकता नहीं है और मेरे वीडियो को अगर ठीक से सुनेंगे तो प्रारहमिक मुझत परिच्छा इंटर्व्यू तक के लिए निवंद के लिए भी बहुत यूपयोगी है इसी के साथ में ये वीडियो समाब कर रहा हूं धन्योब्त